हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अनु रॉय आप सभी बच्चों का Competition Community में स्वागत करती हूँ। जैसा कुछ दिनों से आप देख रहे हैं कि हमारी संस्था के द्वारा जो भी आपको डेमो वीडियो लेक्चर्स के दिए जा रहे हैं, उसमें पूर्ण रूप से हमने CGPSC मेंस के आधार पर उसे तैयार किया है। और CGPSC mains comprehensive crash course के अंतर्गत हम ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लासेस भी चला रहे हैं। साथ ही आपको यहाँ 21 टेस्ट लिए जाएंगे जो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड पर होंगे। इसकी विस्तृत जानकारी के लिए आप रायपुर के संस्था में फ़ोन करके पूछ सकते हैं या बिलासपुर की संस्था में फ़ोन करके पूछ सकते हैं। यदि आप यहीं रहने वाले हैं तो आप विज़िट करें हमारी संस्था में और सारी चीज़ों की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। मेरे द्वारा CGPSC मेंस में पूछे जाने वाला, होने वाला पहला प्रश्न पत्र, जिसके अंतर्गत हिंदी जो 100 नंबर की है और छत्तीसगढ़ी जो 50 नंबर की होगी, उसे मुख्य परीक्षा से किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं उस आधार पर आपको पढ़ाया जाएगा। आज के डेमो वीडियो में मैंने सिर्फ एक डेमो वीडियो जो है आपको देना है, जिसके अंतर्गत पत्राचार से संबंधित जो चीज़ें हैं वो आपको मैंने वहाँ पर समझाने की कोशिश की है और उससे संबंधित पूर्ण विवरण किस तरह से होता है इन सब को यदि जानना है तो हमारी संस्था में फ़ोन करके आप वहाँ विजिट करके और आप सारी चीज़ों को वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का डेमो वीडियो जो होगा पत्रकारिता के अंदर से।
हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं हिंदी प्रश्न पत्र में पूछे जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक जो है पत्राचार, जिसे कहते हैं पत्र लेखन, है ना। मैंने लास्ट वीडियो में आपको पत्र लेखन से संबंधित पत्राचार क्या है, उसकी विशेषताएं क्या होती है, एक आदर्श पत्र को लिखने का तरीका कैसा होता है, कितने प्रकार के पत्र होते हैं और उन्हीं पत्रों में कार्यालय पत्र के अंतर्गत मैंने आपको शासकीय पत्र बतलाए थे। शासकीय पत्र यानी कि शासन के अंतर्गत जो राज्य सरकार है और केंद्र सरकार है उनसे संबंधित देश या विदेश में जितने भी संस्थान हैं उन सब के मध्य शासकीय गतिविधियों के निर्वहन के लिए जो भी समाचार, जो भी पत्र का व्यवहार किया जाता है उसे शासकीय या सरकारी पत्र कहा जाता है। आज हम पढ़ने वाले हैं आपके अर्धशासकीय पत्र को, जिसे अर्ध सरकारी पत्र या डेमी ऑफिशियल लेटर या सेमी ऑफिशियल लेटर के नाम से जाना जाता है। तो आखिर ये अर्ध सरकारी या अर्धशासकीय पत्र क्या होता है, इसका परिचय कहें तो अपने समकक्ष अथवा अपने से कनिष्ठ स्तर के अधिकारियों को प्रस्तावित कार्य शीघ्र निपटाने के लिए जिस पत्र का प्रयोग किया जाता है उसे राजभाषा में अर्धशासकीय या अर्ध सरकारी पत्र कहा जाता है। मतलब कि अर्ध सरकारी या अर्धशासकीय पत्र उस पत्र को कहते हैं जो दो सरकारी अधिकारियों के मध्य उनके विचार, उनकी सम्मति, उनकी जानकारी या सूचना के आदान प्रदान के लिए पत्र के रूप में भेजा जाता है, जिसमें किसी प्रकार की औपचारिकता की आवश्यकता नहीं होती। यह निजी पत्र की तरह अनौपचारिक रूप से भेजा जाता है, उसे ही हम अर्धशासकीय पत्र कहते हैं। तो फिर शासकीय पत्र में और अर्धशासकीय पत्र में क्या अंतर होता है? तो शासकीय पत्र का जो आदान प्रदान है वह कार्यालय स्तर पर होता है, जबकि अर्ध सरकारी पत्र का आदान प्रदान दो अधिकारियों के मध्य सीधे आपके निजी पत्र की तरह होता है। सरकारी पत्र में विषय और संबोधन लिखा जाता है, परंतु अर्ध सरकारी पत्र में इसका उल्लेख नहीं होता। ठीक है, सरकारी पत्र में जो भी आदेश निर्देश प्रसारित करने की आवश्यकता के लिए उसे लिखा जाता है, लेकिन अर्ध सरकारी पत्र में किसी भी विचार, सम्मति के सुझाव की जानकारी प्राप्त करने के लिए एक अधिकारी द्वारा दूसरे अधिकारी को भेजा जाता है। अगली बात कि शासकीय पत्र का जो रूपरेखा रहती है वस्तुनिष्ठ होते हैं और संयोजनात्मक होते हैं, जबकि अर्धशासकीय पत्र में किसी प्रकार का यह रूप प्रयोग नहीं होता। अगली बात, शासकीय पत्र की भाषा शैली विशिष्ट होती है और अर्ध सरकारी पत्र की भाषा शैली में किसी प्रकार की विशिष्टता का प्रयोग नहीं होता। शासकीय पत्र में संबोधन अन्य संदर्भ की परंपरा का जो है वो पालन किया जाता है, परंतु अर्ध सरकारी पत्रों में संबोधन या अन्य संदर्भों का किसी प्रकार का पालन नहीं किया जाता। सरकारी पत्र ऑफिशियल यानी कि औपचारिक होते हैं, जबकि अर्ध सरकारी पत्र अनौपचारिक यानी कि हमारे लिए निजी पत्र की तरह होते हैं। अगली बात, सरकारी पत्र को प्रथम पुरुष में लिखा जाता है, जबकि अर्ध सरकारी पत्र को जो अधिकारी के नाम से लिखा जाता है। सरकारी पत्र को शुरू करते समय मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि मुझे यह आपको आदेश देने का निर्देश हुआ है कि इस तरह जो 35 प्रकार के मैंने आपको नियम बताए थे, जिसमें से मैंने 15-16 नियम आपको बताए, उससे शासकीय पत्र की शुरुआत होती है। परंतु अर्ध सरकारी पत्र में मुझे यह कहते हुए हर्ष होता है कि ऐसे शब्दों से, वाक्यांशों से इसकी शुरुआत जो है वो होती है। ठीक है, सरकारी पत्र की भाषा आदेशात्मक होती है, परंतु अर्ध सरकारी पत्र की भाषा आदेशात्मक नहीं होती।
ठीक है, किसी प्रकार की मित्रता, शालीनता, विनम्रता और धन्यवाद प्रभाव के सहित अर्ध सरकारी पत्र को लिखा जाता है। इसमें जो शासकीय पत्र में है उसमें हम महोदय और महोदया जैसे संबोधन का प्रयोग करते हैं, जबकि अर्ध सरकारी में प्रियश्री, श्रीयुत जैसे शब्द का, प्रियवर जैसे शब्द का इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। सरकारी पत्र गोपनीय नहीं होते, जबकि अर्ध सरकारी पत्र में यदि किसी गोपनीयता का प्रयोग हो तो पत्र के ऊपर गोपनीय शब्द लिख दिया जाता है। सरकारी पत्र की भावना और आदेश सूचना को प्रसारित करता है, जबकि अर्ध सरकारी या एक अधिकारी के द्वारा दूसरे अधिकारी को लिखा जाता है। तो फिर इस अर्ध सरकारी पत्र की ज़रूरत क्यों है, इसका उद्देश्य क्या होता है? तो अर्ध सरकारी पत्र के आवश्यकता की बात करें तो दो सरकारी अधिकारियों के मध्य किसी प्रकार की औपचारिकता का प्रयोग न करते हुए दिए गए कार्य को पूरा कर लेने के बाद भी यदि उस अधिकारी के कार्यालय के द्वारा किसी प्रकार का प्रयोग नहीं किया गया है तो हम कह सकते हैं कि अर्ध सरकारी पत्र का प्रयोग जो किया जाता है उसका इस्तेमाल होता है जब उक्त कार्यालय के द्वारा जिस दूसरे कार्यालय को कार्य सौंपा गया था, रिमाइंडर भेजने के बावजूद उस अधिकारी के कार्यालय से किसी प्रकार की जवाब प्राप्त इस कार्यालय को नहीं हुआ, तो यहाँ के अधिकारी के द्वारा उस कार्यालय के अधिकारी को जो पत्र निजी तौर पर भेजा जाएगा उसे ही अर्ध सरकारी या अर्ध शासकीय पत्र कहते हैं। ठीक है, इस अर्ध सरकारी पत्र की रूपरेखा जो है वो थोड़े अलग तौर पर होती है। इसको जानने के लिए थोड़ा सा हम शासकीय पत्र की रूपरेखा को जानेंगे कि शासकीय पत्र की रूपरेखा आखिर क्या थी। ठीक है, तो थोड़ा सा शासकीय पत्र की ओर एक बार जाते हैं कि शासकीय पत्र की रूपरेखा कैसी थी। शासकीय पत्र में आपने ये पाया था कि शासकीय पत्र जो थे उसमें हमने इस रूप में लिखा था। सबसे पहले शासकीय पत्र का पत्र क्रमांक लिखा था अपने बाएं हाथ की ओर, तो दूसरे हाथ की ओर हमने भारत सरकार केंद्रीय हिंदी निदेशालय शिक्षा मंत्रालय लिखा था। इसके बाद आपके लेखक के बाएं हाथ की ओर ही प्रेषक और प्रेषिती का नाम, उसके बाद यह पत्र कहाँ से लिखा गया है, इस पत्र का विषय क्या है, इसके बाद संबोधन के साथ में इस पत्र का मूल कलेवर लिखा गया था। इसके पश्चात स्वबोधन और आत्मनिर्देश के लिए, स्वबोधन और आत्मनिर्देश के लिए भवदीय जैसा प्रयोग, नाम और अपना हस्ताक्षर और पद का नाम, और अंत में यह प्रतिलिपि पृष्ठांकन के तौर पर किसे किसे भेजा जा रहा है उसका उल्लेख शासकीय पत्र के अंदर किया गया था।
लेकिन अर्ध सरकारी या अर्ध शासकीय पत्र का जो रूपरेखा होती है वो पूरी तरह से अलग होती है। अर्ध सरकारी पत्र को लिखते समय वर्तमान समय में अगर आप नई नई किताबों में देखेंगे तो ये पाएंगे कि पत्र का क्रमांक जो है वो कहीं ना कहीं अंग्रेजी को फॉलो करते हुए यहाँ भी मेंशन कर दिया जाता है। कुछ पुस्तकों में आज के समय में मैंने पाया है कि ये जो अर्ध सरकारी पत्र क्रमांक जो हमेशा अपने लेखक के बाएं हाथ की ओर होता है, आजकल इसे दाहिने हाथ की ओर भी लिखा जा सकता है। तो कुल मिलाकर कहने का मतलब है कि यहाँ पर आपके द्वारा मेंशन किया जाएगा अर्ध सरकारी पत्र का और उसका क्रमांक क्या है, भारत सरकार के किस मंत्रालय के द्वारा नई दिल्ली से कितने दिनांक को इसे प्रेषित किया जा रहा है, कितने दिनांक को इसे भेजा जा रहा है, इसका उल्लेख होगा। मध्य में हम पाते हैं यहाँ किसी प्रकार के इसमें प्रेषक और प्रेषिती का, यानी जो प्रेषक और प्रेषिती था उसका इस्तेमाल यहाँ पर नहीं किया जाएगा, न ही विषय और न ही संदर्भ होंगे। कुल मिलाकर इसे पर्सनल लेटर की तरह लिखा जाएगा और इसको लिखते समय ऐसे शब्द का प्रयोग होगा जहां संबोधन के तौर पर प्रिय, प्रियवर, प्रिय श्री जैसे शब्द का यहाँ पर इस्तेमाल जो है वो किया जाएगा। अगली बात, चाहे तो हम यहाँ पर क ख ग लिख सकते हैं या उस व्यक्ति का नाम लिख सकते हैं, ठीक है। पत्र की शुरुआत होगी मैं आपका ध्यान डैश जो भी विषयक इस मंत्रालय के जो पत्र भेजा गया था जिसका जवाब आज तक नहीं मिला है, उस पत्र का यहाँ क्रमांक, कितने तारीख को भेजा गया था, उस तारीख का, उस तिथि का यहाँ पर प्रभाव की ओर आकृष्ट करता हूँ और निवेदन करता हूँ कि ऐसा कहकर अपनी बातों को वो स्पष्ट करके यहाँ समाप्त करता है। अंत में यहाँ पर स्वबोधन के लिए किसी प्रकार से भवदीय का प्रयोग न करके आपका सद्भावी, आपका शुभेच्छु जैसे स्वबोधन का प्रयोग करता है। यहाँ किसी प्रकार के पद का उल्लेख नहीं करता, बल्कि अपना नाम लिखता है और वहाँ पर हस्ताक्षर करता है। अब यह पत्र एक अधिकारी के द्वारा किसे लिखा जा रहा है, तो जिस व्यक्ति के नाम ये पत्र था, जिनका संबोधन किया गया है, उस व्यक्ति के अनुसार यहाँ पर उस व्यक्ति का नाम जो है वो लिखा जाता है। कुल मिलाकर देखने वाली बात है कि जिस व्यक्ति का संबोधन था उस व्यक्ति का यहाँ नाम, उनका पद, उनका पता यहाँ पर लिखकर इस पत्र को जो है वो समाप्त किया जाता है। तो एक उदाहरण देखते हैं अर्ध सरकारी पत्र का, और इस अर्ध सरकारी पत्र के अनुसार हम यह पाते हैं कि अर्ध सरकारी पत्र संख्या 43 ई ऑब्लिक ट्वेंटी फाइव, ठीक है, ये पत्र संख्या क्रमांक है। कहाँ से भेजा जा रहा है? कुलपति कार्यालय अवध विश्वविद्यालय फैजाबाद से। कितने तारीख को? 13 अगस्त 2021 को, ठीक है। उसके बाद यहाँ से किसी प्रकार का आप देख रहे होंगे न तो प्रेषक का नाम पद पता है और न प्रेषिती का नाम पद और पता है। यहाँ विषय और संदर्भ का उल्लेख नहीं है, इसलिए यहाँ जो निजी पत्र की तरह सीधे से इस पत्र को लिखा गया है, ठीक है। अगर आप चाहें तो प्रिय श्री क ख ग लिख सकते हैं या उस व्यक्तित्व का नाम लिख सकते हैं, ठीक है। इसके पश्चात जो पत्र है वह शुरू होता है कि मैं आपका ध्यान इस तथ्य की ओर आकृष्ट करता हूँ कि स्नातक स्तर पर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा पिछड़े वर्ग के विद्यार्थियों की जो सूची तैयार करने के लिए विश्वविद्यालय ने अर्ध सरकारी पत्र संख्या 43 ई ऑब्लिक ट्वेंटी फाइव दिनांक 25 मई 21 में निवेदन किया था, वह सूची मुझे आज तक प्राप्त नहीं हुई है। कृपया तुरंत लौटती लौटती डाक प्रेषित करें। कहने का मतलब क्या हुआ कि इस कार्यालय के द्वारा उक्त कार्यालय में एक पत्र विशेष रूप से कुछ जानकारी चाहने के बाबत भेजा गया था। रिमाइंडर भेजे जाने के बावजूद भी उनके द्वारा किसी प्रकार का उत्तर प्राप्त नहीं हुआ। इसलिए जो अवध विश्वविद्यालय फैज़ाबाद के जो कुलपति हैं उनके द्वारा दूसरे विद्यालय के जो प्रोफेसर हैं उनको जो है या कुलपति को जो है वो पत्र लिखा गया है पर्सनल होकर। तो यहाँ पर उसके रूप में इसे व्यक्तिगत तौर पर लिखा है, इसलिए संबोधन में यहाँ आपका सद्भावी या आपका शुभेच्छु उस व्यक्ति का नाम जिसके द्वारा पत्र लिखा जा रहा है उसके केवल नाम का और हस्ताक्षर का उल्लेख होगा, किसी भी प्रकार के पद का उल्लेख वह व्यक्ति नहीं करेगा। अब जहां उस व्यक्ति ने अपने हस्ताक्षर किए हैं उस हस्ताक्षर के बाएं हाथ की ओर जो है जिस व्यक्ति को पत्र भेजा जा रहा है उस व्यक्ति का नाम, पद और पता जो है मेंशन होगा। किनको भेजा गया? डॉक्टर सूर्यकांत त्रिवेदी को। कौन है वो? प्राचार्य है सेवाश्रम डिग्री कॉलेज फैजाबाद में। तो आ गई बात समझ में कि सरकारी पत्र की रूपरेखा जो होती है वह अर्ध सरकारी पत्र की रूपरेखा से बिल्कुल भिन्न होती है। वहाँ हर प्रकार के वक्तव्य का उल्लेख जो है किया जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखने वाली बात है कि इन सब का प्रयोग देखेंगे कि सरकारी पत्र और अर्ध सरकारी पत्र के जो मैंने अंतर बताए उन अंतर को ध्यान रखते हुए आपको इस अर्ध सरकारी पत्र को लिखना है कि अर्ध सरकारी पत्र में संबोधन के लिए प्रिय श्री श्रीयुत या श्री का इस्तेमाल करेंगे। और अगर वो महिला है तो सुश्री जैसे शब्द का इस्तेमाल जो है वहाँ पर किया जाएगा। ठीक है। दूसरी बात, आत्मनिर्देश में आपका सद्भावी, आपका शुभेच्छु जैसे शब्द का प्रयोग किया जाएगा। केवल अपना नाम और हस्ताक्षर करेगा, पद का उल्लेख बिल्कुल नहीं करेगा। और कहीं ना कहीं अर्ध सरकारी पत्र को बहुत ही आत्मीय भाव से बिल्कुल निजीगत तरीके से लिखा जाएगा। ठीक है, तो दो पत्र पूरे हुए, एक हुआ शासकीय पत्र और एक हुआ आपका अर्धशासकीय पत्र। ठीक है, अब हम आते हैं अगला, जिसे हम कहते हैं प्रारूप लेखन। तो आखिर ये प्रारूप लेखन क्या होता है? प्रारूप लेखन को हम फॉर्मेट राइटिंग कह सकते हैं। इस प्रारूप लेखन के कुछ और नाम हैं जिसे प्रारूपण या आलेखन भी कहा जाता है। आखिर ये क्या है? तो पत्र व्यवहार की जितनी भी पद्धतियां हैं या नियमों के अनुरूप पत्रों का जो मसौदा यानी कि जो एक लिखने का तरीका तैयार किया जाता है, कच्चा खाका तैयार किया जाता है, ढांचा तैयार किया जाता है, उसे ही हम प्रारूप लेखन कहते हैं। कहने का मतलब है इसे आलेखन या प्रारूपण के भी नाम से जाना जाता है। मतलब कि किसी भी पत्र के स्वार आपके आरंभिक रूप से लेकर अंत तक का जो लेखन है वह प्रारूप लेखन कहलाता है। किसी पत्र की शुरुआत से लेकर अंत तक की लिखने की जो प्रक्रिया होती है उसे प्रारूप लेखन या प्रारूपण कहा जाता है। अब तक आपने शासकीय पत्र का प्रारूप देखा और अर्धशासकीय पत्र का प्रारूप देखा। मतलब मैंने आपको उदाहरण के अलावा एक तरीका बताया था कि जो अर्धशासकीय या सरकारी पत्र है उसकी रूपरेखा कैसे होगी। ठीक है, तो यदि प्रश्न पत्र में आपको प्रारूप लिखने होता है तो सिर्फ आप उसका एक प्रारूप और एक सांचा तैयार करके बता देते हैं। जब तक वो आवेदन प्रस्तुत करने ना बोले तब तक वहाँ पर किसी प्रकार का आवेदन प्रस्तुत नहीं करना चाहिए। क्लियर हो गई चीज़ें? तो हम कह सकते हैं कि एक आरंभिक रूप से लेकर अंत तक के पत्र का लेखन का स्वरूप प्रारूप कहलाता है, जिसमें आरंभ से अंत तक अगर आवश्यकता पड़े तो किसी भी प्रकार का परिवर्तन किया जा सके, इसलिए वह एक मसौदा, एक तरीका तैयार करना जिसमें अगर किसी प्रकार की गलती हो जाती है तो वहाँ सुधार करने की किसी प्रकार की गुंजाइश देखने को मिलती है। तो आरंभ से लेकर अंत तक के किसी भी पत्र को लिखने की जो एक तरीका होता है उसे हम प्रारूप लेखन कहते हैं। पत्राचार का महत्वपूर्ण अंग माना जाता है। औपचारिक पत्र के अंतर्गत कार्यालय पत्र में इसका सबसे बड़ा प्रयोग जो है किया जाता है। किसी भी मंत्रालय, विभाग, कार्यालय और सरकारी निर्णय की सूचना देने और प्राप्त करने के लिए सरकार की समस्त उपलब्धियों को जनता तक पहुंचाने के लिए इस प्रारूप लेखन का इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। ठीक है, तो सरकारी कार्यालय में पत्र व्यवहार की पद्धति के अनुरूप पत्रों का मसौदा तैयार करना प्रारूपण, प्रारूप लेखन या आलेखन कहा जाता है। अर्थात किसी भी पत्र के अंतिम रूप देने से पहले जो एक कच्चा मसौदा, एक तरीका तैयार किया जाता है, उसे प्रारूप कहा जाएगा। इसका उद्देश्य होता है किसी निश्चित विषय के लिए निर्धारित ढांचे को तैयार करना। ठीक है, तो इसके भी कुछ विशेष प्रकार के प्रयोग हैं और देखा जाए तो हम कह सकते हैं प्रारूप में हमारे द्वारा अभी जो पत्र लिखे जा रहे हैं, समाचार आपके जो परीक्षा में प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो प्रारूप के अंतर्गत शासकीय और अर्धशासकीय के साथ साथ परिपत्र को, प्रपत्र को, विज्ञापन, पृष्ठांकन, अधिसूचना, टिप्पणी लेखन और प्रतिवेदन को जो है प्रारूप लेखन के अंतर्गत जो है वो स्थान दिया गया है। कहने का मतलब ये है कि इसकी प्रक्रिया कैसे होगी। यदि हम प्रारूप लेखन लिख रहे हैं तो उसकी प्रक्रिया कैसे होगी, तो निम्न श्रेणी के लिपिक के द्वारा तैयार करके उच्च श्रेणी के लिपिक या लेखाधिकारी से होता हुआ यह तरीका जो है, यह जो कच्चा मसौदा है उच्च अधिकारी तक पहुंचता है, जो उस अधिकारी के द्वारा स्वीकृत कर लिए जाने के बाद टंकित होकर, मतलब टाइप करने के बाद लोगों को उसे प्रकाशन के लिए भेजा जाता है। इसमें विषय का निर्दिष्ट होना, यानी कि इसमें विषय स्पष्ट होना अति आवश्यक है। दूसरी बात, निर्देश। यदि जो पत्र का प्रारूप तैयार किया जा रहा है उस पत्र में आवश्यकता है तो पिछले पत्र का निर्देश भी वहाँ पर होना अति आवश्यक है। पत्र की क्रम संख्या, पत्र की क्रम संख्या कहें तो यदि पत्र में कभी आवश्यकता अनुसार दो बातों का उल्लेख होगा तो उन बातों की क्रम संख्या का निश्चित होना जरूरी है। कहीं आवश्यकता पड़े तो अनुच्छेद के स्थान पर वहाँ पर पत्र की संख्या लिखनी चाहिए। भाषा सरल, सहज और सटीक होनी चाहिए। और नियम, इस प्रारूप का जो नियम है, आदेश है, यदि अधिकारी द्वारा हो तो उसका अवश्य उल्लेख कर दिया जाना चाहिए। और साथ ही देखा जाए तो कितनी चीज़ें इसके साथ संलग्न की जा रही है उसका वहाँ पर प्रयोग किया जाना ज़रूरी है। ठीक है, तो इस आधार पर देखा जाए तो प्रारूप क्या होता है, किसी भी पत्र के आरंभ से लेकर अंत तक के लिए जो एक कच्चा मसौदा या ढांचा तैयार किया जाता है उसे प्रारूपण, प्रारूप लेखन या आलेखन के नाम से पुकारा जाता है।
इसके अंतर्गत मैंने अभी आपको शासकीय और अर्धशासकीय पत्र बताए और इसी प्रारूप में मैं अब आपको एक रूप लेकर बताऊंगी जो होगा अनुस्मारक का। अनुस्मारक किसे कहते हैं? अनुस्मारक को रिमाइंडर कहा जाता है। इस अनुस्मारक को हम रिमाइंडर के साथ साथ स्मरण पत्र के रूप में भी जानते हैं। और ये क्या होता है? किसी एक कार्यालय के द्वारा यदि दूसरे कार्यालय से किसी भी प्रकार की जानकारी प्राप्त करना हो या किसी भी पत्र का व्यवहार किया गया हो, परंतु उस कार्यालय के द्वारा यदि कार्य में अनावश्यक विलंब हो रहा हो, तो उस शीघ्र कार्य को निपटाने के लिए उन्हें एक रिमाइंडर भेजा जाता है। इस रिमाइंडर यानी अनुस्मारक या स्मरण पत्र को भेजने का उद्देश्य ये होता है कि जिस कार्यवाही को करने के लिए उन्हें कहा गया था उसमें अनावश्यक देरी हो रही है, तो जल्दी उस कार्य को करें। हो सकता है कि कार्य के जो गतिविधियां हैं जो चल रही हैं उसमें उनके द्वारा किसी प्रकार का समय प्राप्त नहीं हो रहा हो, हो या उनके दिमाग से चीज़ें निकल गई हो, तो उन्हें शीघ्र कार्य के निपटान के लिए एक अनुस्मारक भेजा जाता है। समय होता है छः महीने के अंदर उनके द्वारा यदि कार्य नहीं किया गया है तो छः महीने के बाद उन्हें अनुस्मारक भेजा जाएगा ताकि उनके द्वारा कार्य जो है वो फिर से प्राप्त उत्तर के रूप में हो सके। तो किसी भी कार्यालय में जो दिए गए कार्य हैं जो उनके द्वारा पूरे नहीं किए गए थे, तो उन्हें पुनः याद दिलाने के लिए इस कार्यालय के द्वारा जो भी पत्र भेजा जाएगा ताकि उनको याद आ जाए कि उनके द्वारा जवाब दिया जाना बाकी है, तो ऐसे पत्र को अनुस्मारक कहा जाएगा। अनुस्मारक को लिखने का तरीका कैसा होता है? अनुस्मारक को लिखने के लिए पत्र के मध्य में छत्तीसगढ़ शासन कार्यालय निदेशक पशुपालन विभाग रायपुर, यानी कि छत्तीसगढ़ शासन के अंतर्गत जिस निदेशक कार्यालय के द्वारा, जिस विभाग के द्वारा पत्र लिखा जा रहा है उसका उल्लेख किया जाएगा। अब यहाँ पर थोड़ी सी चीज़ें शासकीय और अर्धशासकीय पत्र से अलग हो जाती हैं, यानी कि अब यहाँ पर देखा जाए तो हम कह सकते हैं कि पत्र का क्रमांक जो बाईं ओर लिखा जा रहा है उसके बगल में दिनांक जो है वो मेंशन कर दिया जाता है। चूंकि यह एक अनुस्मारक है तो शासकीय पत्र में विषय का उल्लेख होना आवश्यक है, इसलिए यहाँ अनुस्मारक जो है वो लिख दिया है। और यहाँ पर है आपके प्रेषिती, यानी कि आपके प्रेषक हैं जिसने पत्र को भेजा है, जो है पशु चिकित्सा अधिकारी राजकीय पशु चिकित्सालय आरंग से इस पत्र को भेजा जा रहा है। ठीक है, इसके बाद देखते हैं कि यहाँ पर फिर से यहाँ पर हम ये पाते हैं कि चूंकि इसमें विषय का और संदर्भ का उल्लेख जो है किया जाएगा। विषय क्या था कि चिकित्सा संबंधी विवरण जो मंगाया गया था वो आज तक भेजा नहीं गया है, उसी की जानकारी देने हेतु फिर से इस पत्र को स्मारक, अनुस्मारक के तौर पर भेजा जा रहा है। संदर्भ में पिछले पत्र का उल्लेख किया जाएगा कि हमारा पत्र क्रमांक 16 ख नी प वी, मतलब कि आपका ये होता है निदेशक पशु विभाग, यानी कि यहाँ पर बहुत शॉर्ट तरीके से उस विभाग का नाम जो है लिख दिया है। स्थापना कब हुई थी? 2001 को। उसका Registration नंबर था 8376। कितने तारीख को? 28 नवंबर 2020 को। ठीक है, अब यहाँ पर विषय और संदर्भ के बाद में यहाँ महोदय जैसे संबोधन से इसकी शुरुआत होगी और यहाँ अनुस्मारक के तौर पर लिखा गया है कि कृपया आप इस विषय पर हमारे उपयुक्त पत्र का उपर्युक्त पत्र का अवलोकन करें। मतलब सबसे पहले उनको ध्यान दिया जा रहा है कि इस पत्र के द्वारा हमारे उपर्युक्त, मतलब पहले ही कहे जा चुके पत्र का अवलोकन करें, इसका उत्तर अब तक प्राप्त नहीं हुआ है। चिकित्सा संबंधी विवरण को विधानसभा के आगामी सत्र में प्रस्तुत करना है, अतः उत्तर अविलंब भिजवाने की कृपा करें। और इतना कह लेने के पश्चात यहाँ पर जो आपके अधिकारी हैं, जो प्रेषक हैं, जो इस पत्र को भेज रहे हैं, उनका नाम, पद और पता होगा। तो यहाँ पर ये सरकारी पत्र का एक स्वरूप है, इसलिए भवदीय जैसा संबोधन होगा, साथ में उस व्यक्ति का नाम होगा और उसके पद का उल्लेख होगा। उसके बाईं हाथ की ओर कौन-कौन सी चीज़ें पृष्ठांकन के तौर पर आप संलग्न कर रहे हैं, तो जो पहले पत्र लिखा गया था उस पत्र की फोटोकॉपी यहाँ पर संलग्न जो है वो किया जा रहा है। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं कि इस रूप में हमारा जो आपका अनुस्मारक है वो पूरा होता है, यानी कि जो हमने प्रारूप लेखन कहा उस प्रारूप लेखन के अंतर्गत मेरे द्वारा अनुस्मारक के माध्यम से आपको प्रारूप जो है वो बताया है। ठीक है, अब हम आते हैं कि प्रपत्र क्या होता है। ठीक है, प्रपत्र को हम क्या कहते हैं? तो प्रपत्र को हम फॉर्म कहते हैं या उसे डॉक्यूमेंट्स कहा जाता है। ठीक है, तो प्रपत्र को हम फॉर्म या डॉक्यूमेंट्स कहते हैं और आखिर ये क्या होते हैं? ठीक है, तो एक विशेष प्रकार का छपा या टाइप किया हुआ पत्र जिसके माध्यम से आवेदनकर्ता से कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मांगी जाती है उसे प्रपत्र कहा जाता है। ठीक है, ध्यान से समझेंगे कि ये प्रपत्र क्या होता है कि एक विशेष प्रकार का छपा या टाइप किया हुआ एक पत्र जिसके माध्यम से आवेदनकर्ता के द्वारा से किस विशेष प्रकार की जानकारी मांगी जाती है तो उसे हम कहते हैं आपका प्रपत्र, आपके फॉर्म या डॉक्यूमेंट्स।
तो परिभाषा क्या है? एक विशेष प्रकार का छपा हुआ, टाइप हुआ पत्र होता है जिसके माध्यम से आवेदनकर्ता की जितनी संपूर्ण जानकारी है उसे मांगा जाता है। मतलब यह एक निश्चित ढांचा या फॉर्मूला होता है, एक फॉर्म होता है जो विशेष कार्य हेतु प्रयोग किया जाता है। विशेष प्रकार का ढांचा होता है या नमूना होता है या फॉर्म होता है जो विशेष कार्य हेतु प्रयोग में लाया जाता है। जैसे आप जितने भी वैकेंसीज निकलती हैं, बैंक में अकाउंट खुलवाते हैं, तो आप एक आवेदक हैं वहाँ, तो आपकी संपूर्ण जानकारी उक्त कार्यालय के द्वारा मांगी जा रही है और उस डॉक्यूमेंट्स को आप पूरी तरह से फिल करते हैं और वहाँ जमा करते हैं, तो उसे ही कहा जाता है प्रपत्र। ध्यान से समझिएगा, एक बार और मैं बता दूं, एक विशेष प्रकार का छपा या टाइप हुआ पत्र जिसके माध्यम से आवेदनकर्ता से कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मांगी जाती है उसे प्रपत्र कहा जाता है। कार्यालय के प्रयोग हेतु कई बार विभिन्न प्रकार के विवरण या जानकारी एक सुनिश्चित सांचे में, खाके में प्राप्त करना आवश्यक होता है, जिसकी पूर्ति हम प्रपत्र के द्वारा करते हैं। ठीक है, जैसे परीक्षा का फॉर्म हो, बैंक का फॉर्म हो, आवेदनकर्ता जो भी जानकारी उक्त कार्यालय को भेजता है तो जो भरने के लिए जो सांचा दिया जाता है टाइप किया हुआ, उसे ही प्रपत्र कहा जाता है। परिपत्र के माध्यम से सूचना दी जाती है। ध्यान से समझिएगा, परिपत्र और प्रपत्र दो अलग चीज़ है बेटा, ये मैं आगे आपको बतलाऊंगी। अभी हम पढ़ रहे हैं प्रपत्र, ठीक है, अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, प्रपत्र पढ़ रहे हैं। तो प्रपत्र और परिपत्र में अंतर होता है, ठीक है। तो प्रपत्र है फॉर्म या डॉक्यूमेंट्स, और परिपत्र को हम कुछ और नाम से जानते हैं, और परिपत्र को हम कहते हैं सर्कुलर। तो दोनों में अंतर होता है। तो ध्यान रखिएगा कि परिपत्र जो होता है इसके माध्यम से सूचना दी जाती है और प्रपत्र के माध्यम से सूचना प्राप्त की जाती है, सॉरी मांगी जाती है। एक बार और बता दूं, परिपत्र के माध्यम से सूचना दी जाती है और प्रपत्र के माध्यम से सूचना मांगी जाती है। तो प्रपत्र को तैयार करते समय, उसको भरते समय विभिन्न प्रकार की सावधानियों की आवश्यकता होती है। जैसे कि सर्वप्रथम उस प्रपत्र में जितने भी जो नाम दिए गए हैं या जितने भी पॉइंट्स हैं, सारे पॉइंट्स को केयरफुली हमको सुनना होता है, पढ़ना होता है। इसलिए जितने भी निर्देश उस प्रपत्र में दिए गए हैं उन निर्देशों को पढ़ना आवश्यक होता है। इसके हर बॉक्स में लिखा जाना चाहिए। जैसे आप फॉर्म भरते हैं तो आपको पता है कि हर बॉक्स में लिखते हैं, और एक शब्द पूरा हो जाने के बाद, जैसे कि यदि आप एक शब्द पूरा कर रहे हैं तो उस एक शब्द के, जैसे कि आपको इस रूप में दिया गया है, ठीक है, जहाँ पर आपको लिखना है, तो आप ये कोशिश करते हैं कि अगर आपको राम लिखना है तो आर ए एम, एक शब्द पूरा हो जाने के बाद एक बॉक्स छोड़ना होता है और यहाँ पर आर ए जे, तो जैसे आप लिख रहे हैं राम राज, ठीक है, तो यहाँ एक बॉक्स को छोड़ो, हर अक्षर के लिए एक बॉक्स जो है वो निर्धारित होता है और जहाँ एक शब्द पूरा हो जाता है तो दूसरे शब्द को लिखने से पहले एक बॉक्स को वहाँ से आपको छोड़ना होता है ताकि शब्द एक दूसरे के साथ में सट ना जाएं। ठीक है। दूसरी बात, यदि किसी प्रकार की आवेदनकर्ता के द्वारा संबंधित जानकारी उस व्यक्ति से संबंधित नहीं है, जैसे आपसे पूछा गया क्या आप भूतपूर्व सैनिक हैं, अगर आप नहीं हैं तो नॉट एप्लीकेबल यानी कि एन ए का मेंशन आपके द्वारा वहां पर किया जाना ज़रूरी है। इस प्रपत्र को भरते समय निम्न प्रकार की कुछ सावधानियां होती है जिसे निभाया जाना ज़रूरी है, क्योंकि यदि आपके द्वारा किसी भी प्रकार की गलत जानकारी दे दी जा रही है तो आपका फॉर्म जो है वो एक्सेप्ट नहीं होता या अगर आने वाले समय में आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है। इसलिए सबसे पहले उसमें जो भी निर्देश दिए गए हैं उन सारे निर्देशों को बहुत ध्यानपूर्वक पढ़ना चाहिए। इसे लिखते समय ख्याल रखें कि यहाँ पर हर एक अक्षर के लिए एक बॉक्स निर्धारित होना चाहिए। जब एक शब्द पूरा हो जाए तो दूसरे शब्द को लिखने के पहले वहाँ एक जो बॉक्स है उसे छोड़ना आवश्यक होता है। अगली बात कि यदि किसी प्रकार की आवेदनकर्ता के द्वारा संबंधित जानकारी प्रदान नहीं की जा सकती तो वहाँ पर नॉट एप्लीकेबल यानी कि एन ए कैपिटल लेटर में वहाँ पर मेंशन करना ज़रूरी है। साथ ही जो भी आवेदन करता अपने शैक्षणिक योग्यता से संबंधित अंक सूची देता है और उसमें जानकारी प्रदान करता है तो वह अंक सूची दसवीं और बारहवीं के अंक सूची के अनुसार ही होना चाहिए, क्योंकि वहाँ उसके जन्मतिथि, माता-पिता का नाम, हर एक चीज़ जो है वो पूरी तरह से जाति से लेकर संपूर्ण जानकारी दसवीं और बारहवीं के अंक सूची में होती है। तो इस तरह देखा जाए तो प्रपत्र जिसे हम फॉर्म या डॉक्यूमेंट्स कहते हैं वह एक विशेष प्रकार का छपा हुआ, टाइप किया हुआ एक पत्र होता है जिसके माध्यम से आवेदनकर्ता से उक्त कार्यालय के द्वारा कुछ विशेष जानकारी मांगी जाती है। यहाँ पर एक उदाहरण हम देखेंगे। यहाँ पर जो आपके द्वारा CGPSC प्री को कंप्लीट कर लेने के बाद, मेंस के बाद जब आप वहाँ इंटरव्यू के लिए जाते हैं तब आपके द्वारा वहाँ पर कुछ चीज़ें जो है वो मेंशन की जाती है जहाँ पर आप फॉर्म को भरते हैं, उसकी ही रूपरेखा इस प्रकार की होती है। तो मैंने क्या बताया, एक छपा हुआ, टाइप किया हुआ एक पत्र होता है जिसमें आवेदनकर्ता से संपूर्ण प्रकार की जानकारी जो है मांगी जाती है।
और इस तरह देखा जाए तो जैसे आप बैंक में फॉर्म भरते हैं या किसी प्रकार के पत्र को भरते हैं, उसका मेंशन यहाँ पर किया जाता है। और इस रूप में अब यहाँ पर हम थोड़ा सा देखेंगे कि इंटरव्यू में जाने के समय आपके CGPSC के द्वारा जो आपसे जानकारी मांगी जाती है वह किस रूप में होता है, ठीक है। तो थोड़ा सा इसे हम देखते हैं। तो यहाँ पर CGPSC मेंस को पूरा कर लेने के बाद जब आप वहाँ आ जाते हैं आपकी इंटरव्यू के लिए, मौखिक साक्षात्कार के लिए, तो वहाँ आपको एक फॉर्म दिया जाता है। छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग, यहाँ पर आवेदक का व्यक्तिगत विवरण पत्र है यह, जो छह प्रतियों में होती है, ठीक है। तो उसका पंजीयन यानी कि उसने जो Registration किया वो पंजीयन क्रमांक क्या है, उस व्यक्ति ने जो CGPSC की मुख्य परीक्षा दी थी उसमें उसका रोल नंबर क्या था और किस दिन को उसके साक्षात्कार होना है उस तिथि का यहाँ पर वर्णन उसके द्वारा किया जाएगा, ठीक है। आगे हम आते हैं, यहाँ पर विज्ञापन क्रमांक कौन सा था, आवेदित पत्र का नाम क्या था, कौन सा विज्ञापन क्रमांक था और आवेदित पत्र का नाम क्या था और विभाग का नाम क्या है, उसका मेंशन जो है इतना आपको ऊपर के कुछ लाइन में प्रस्तुत करना होता है, ठीक है। अब यहाँ से देखेंगे कि अब यहाँ आवेदक से चौथे नंबर पर कौन सी जानकारी मांगी जा रही है। चौथे नंबर पर आवेदक का नाम मांगा जा रहा है जो उसे लिखना है, ठीक है। हिंदी में और अंग्रेजी में उसे अपने नाम को मेंशन करना है। उनके पिता का नाम क्या है, यदि वो महिला विवाहित है तो उनके पति का नाम क्या है, जन्म दिनांक, ठीक है, कितने तारीख को, कितने महीने को और कौन से वर्ष में उसका जन्म हुआ था, ये यहाँ आप डिजिट में करते हैं तो उसी तरह अंकों और शब्दों में उसका उल्लेख आपके द्वारा किया जाएगा, ठीक है। उक्त दिनांक को आपकी आयु कितने वर्ष की है और यदि आवेदक छत्तीसगढ़ का निवासी है तो कितने वर्षों से है, इसका भी उल्लेख यहाँ पर उसके द्वारा किया जाएगा। किस जाति से संबंधित है उसका विवरण देता है, क्या वह सामान्य है, पिछड़ा वर्ग है, जाति है या जनजाति है, तो उसके सामने टिक का निशान जो है वो लगाया जाएगा, ठीक है। इसके बाद आते हैं हम आगे। इतनी जानकारी देने के बाद आवेदक का पता, वर्तमान पता क्या है, स्थानीय पता क्या है, उसका विवरण प्रस्तुत करेगा और कार्यालय पता, स्थायी पता, मूल निवास स्थान बताएगा। आवेदक का दूरभाष नंबर, यदि उसकी ईमेल आईडी है तो उसका विवरण प्रस्तुत करेगा और इसके बाद यहाँ शैक्षणिक योग्यता से संबंधित कॉलम उसको भरने होते हैं, ठीक है। शैक्षणिक योग्यता से संबंधित कॉलम भरने में आप ये पाते हैं कि उसका शैक्षणिक योग्यता में कौन से वर्ष में कौन सी कक्षा प्राप्त पास करी है, किस संस्थान से, जैसे कि दसवीं की कक्षा यदि कहता है दसवीं, ठीक है, मध्य प्रदेश बोर्ड के द्वारा उसने उस परीक्षा को दिया था, कौन से सन में 2000 में दिया था या उन्नीस सौ अंठानवे में दिया था या उन दो हज़ार बारह में दिया था, जो भी उसका समय है, कितने प्रतिशत अंक प्राप्त हुए हैं, उसका उल्लेख वह यहाँ पर करता है। ठीक है, तो शैक्षणिक योग्यता के बाद, शैक्षणिक योग्यता अपनी मेंशन कर लेने के बाद हम देखते हैं शैक्षणिक योग्यता के बाद में उसके द्वारा कुछ अन्य जानकारी दी जाती है। अन्य जानकारी में क्या कभी वो किसी शासकीय कार्यालय में किसी पद पर कार्यरत था, क्या वो अर्ध सरकारी कार्यालय में किसी प्रकार के पद पर कार्यरत है, तो जो एक्सपीरियंस है उसका मेंशन किया जाता है यहाँ पर। जैसे तीन वर्ष का सरस्वती शिशु मंदिर में शिक्षण का अनुभव, वर्तमान समय में विद्युत गृह उच्चतर माध्यमिक विद्यालय में व्याख्याता के पद पर कार्यरत और कितना वेतन मिलता था उसका भी यहाँ पर उल्लेख जो है वो किया जाएगा। ठीक है, इसके बाद आपकी किस बात में विशेष प्रकार की रुचि अभिरुचि है उसके अन्य बिंदुओं का विवरण मांगा जाएगा कि आपकी जो आवेदक है अपनी रुचि बताएगा, अभिरुचि बताएगा, उसका विवरण करेगा। यदि किसी विशेष योग्यता है तो उसे किसी प्रकार का पुरस्कार दिया गया है राष्ट्रीय स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर या किसी भी प्रकार की विशेष योग्यता पर उसे पुरस्कार दिया गया है तो उसका विवरण पूर्ण रूप से यहाँ पर करता है। इतनी जानकारी उसको दी पूछी जाती है। उस जानकारी के बाद यहाँ एक घोषणा होता है कि यहाँ पर वो प्रूफ करता है कि मैं जो आवेदन करता है अपना नाम लिखेगा या घोषणा करता हूँ कि इस पत्र में मेरे द्वारा दी गई जानकारी पूर्णतः सत्य है और इसके पश्चात उस आवेदनकर्ता के द्वारा हस्ताक्षर किए जाते हैं, दिनांक और स्थान का मेंशन किया जाता है। अंत में देखा जाए तो अंत में यहाँ उक्त कार्यालय के द्वारा उन्हें एक रसीद दी जाती है, इसलिए कार्यालय प्रयोग हेतु तो कुछ वक्तव्य के लिखने के लिए लाइन दिया होता है जो संबंधित अधिकारी के हस्ताक्षर होते हैं और स्थान को मेंशन किया जाता है। और इस तरह देखा जाए तो हमारे लिए पूरा होता है प्रपत्र। तो अभी मैंने कुछ देर पहले बताया आपको परिपत्र, जो प्रपत्र से पूरी तरह अलग होते हैं, तो आखिर ये परिपत्र क्या होता है? ठीक है, तो अभी मैंने आपको बताया प्रपत्र और थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था परिपत्र और प्रपत्र में अंतर, तो आखिर ये क्या होते हैं। तो समझने वाली बात है कि परिपत्र और जो प्रपत्र होते हैं पूरी तरह से अंतर रखते हैं। तो परिपत्र और प्रपत्र में कुछ अंतर होता है, जो मैंने आपको बताया था कि परिपत्र के द्वारा सूचना दी जाती है और प्रपत्र के द्वारा सूचना मांगी जाती है। इसके अतिरिक्त परिपत्र और प्रपत्र में कुछ विशेष अंतर होते हैं, जैसे कि परिपत्र के माध्यम से किसी मंत्रालय या विभागीय कार्यालय में अपने अधीनस्थ कार्यालय के कर्मचारियों को किन्हीं सरकारी आदेश, अनुदेश आदि की सूचना दी जाती है, जबकि प्रपत्र के माध्यम से किसी प्रकार की सूचना आदेश की जानकारी न देकर आवेदनकर्ता से कुछ विशेष प्रकार की महत्वपूर्ण जानकारी मांगी जाती है, ठीक है। तो इस परिपत्र और प्रपत्र के अंतर के बाद हम जानेंगे कि आखिर ये परिपत्र क्या होता है। अच्छा, इसी तरह परिपत्र में और अनुस्मारक में भी अंतर होता है। अब आप कहेंगे मैडम आप डिफरेंस तो बता रही, पर परिपत्र वाकई में होता क्या है, पहले ये तो बताइए। तो थोड़ा सा समझेंगे कि परिपत्र और प्रपत्र, परिपत्र और अनुस्मारक में भी कुछ अंतर होता है। जैसे कि ये परिपत्र और अनुस्मारक का जो डिफरेंस है वो आपको परिपत्र के बाद में बताऊंगी मैं आपको, ठीक है, तो परेशान नहीं होंगे। अभी तक हमने आज की वीडियो में अर्धशासकीय या अर्ध सरकारी पत्र पढ़ा और अर्ध सरकारी और अर्धशासकीय पत्र का शासकीय पत्र से किस प्रकार के अंतर होते हैं वो आपको मैंने बतलाया है। कभी-कभी परीक्षाओं में अंतर भी पूछा जाता है, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा चीज़ों को। दूसरी बात, अर्ध सरकारी पत्र के बाद में मैंने आपको, आपको बताया था आपका प्रारूप लेखन या प्रारूपण, जिसके अंतर्गत मैंने अनुस्मारक का एक प्रारूप लिखकर आपको बतलाया था। तीसरा मैंने बता दिया प्रपत्र। परिपत्र को हम कहीं ना कहीं गश्ती पत्र भी कहते हैं, इसे सर्कुलर कहा जाता है, ठीक है। तो परिपत्र और प्रपत्र दोनों एक दूसरे से अलग होते हैं। जैसा कि मैंने पहले ही बताया है कि प्रपत्र के माध्यम से आवेदनकर्ता से विशेष प्रकार की जानकारी मांगी जाती है। तो आखिर ये परिपत्र क्या होता है? तो परिपत्र किसे कहेंगे? तो परिपत्र जो होता है यह एक अलग रूप होता है कि परिपत्र जो होते हैं वो पत्राचार का स्वतंत्र रूप न होते हुए भी शासकीय पत्र व्यवहार का एक महत्वपूर्ण माध्यम माना जाता है। यानी कि इस परिपत्र को हम क्या कहेंगे कि परिपत्र सरकारी पत्राचार का एक अंग न होने के बावजूद भी एक पत्र व्यवहार का महत्वपूर्ण रूप माना जाता है। जब कोई सरकारी पत्र, कार्यालय ज्ञापन, किसी विशेष प्रकार का ज्ञापन एक साथ अनेक व्यक्तियों को भेजा जाता है तब उसे परिपत्र कहा जाता है। कहने का मतलब इसमें भेजने वाला एक होता है, यानी कि इसमें प्रेषक एक होता है और प्राप्त करने वाला यानी कि प्रेषिती अनेक होते हैं, तो उन्हें दूसरे शब्दों में परिपत्र के नाम से पुकारा जाता है। तो दूसरे शब्दों में कह सकते हैं जब केंद्र सरकार से सभी राज्य सरकारों को कोई एक सरकारी पत्र भेजा जाए तो उसे परिपत्र कहा जाता है। तो समझ में आ गई बात कि परिपत्र आखिर क्या है। तो परिपत्र का एक तरीका है। तो परिपत्र पत्राचार का स्वतंत्र रूप नहीं है, फिर भी शासकीय पत्र व्यवहार में यह महत्वपूर्ण स्थान रखता है। यह परिपत्र हमेशा मुख्य कार्यालय से प्रकाशित होता है या भेजा जाता है केंद्रीय कार्यालय द्वारा अपने अधीनस्थ कार्यालय को। <clears throat> एक कार्यालय द्वारा अपने अधीनस्थ अधिकारियों को, अनुभाग को, शाखाओं को, उच्च अधिकारी को, अधीनस्थ अधिकारियों को एक विभाग के द्वारा अन्य विभाग के अधिकारियों को भेजा जाता है। तो परिपत्र के द्वारा एक मामला या एक मसले के साथ अपने अधीनस्थ अथवा अपने संबंधित कार्यालयों में व्यक्ति को अवगत कराना इसका उद्देश्य होता है। आगे बात समझ में? तो ध्यान रखेंगे कि परिपत्र में भेजने वाला व्यक्ति एक होता है, उस पत्र को प्राप्त करने वाले अनेक होते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखने वाली बात है कि परिपत्र को जब भेजा जा रहा है तो बहुत सारे नियम होते हैं। तो विभिन्न मंत्रालय या विभाग द्वारा उनके अधीनस्थ कार्यालय, उनसे संबंधित प्रभाग, विभाग, संभाग आदि को एक समान सरकारी सूचना, आदेश, निर्देश भेजने हेतु या उनसे किसी प्रकार की जानकारी मांगने हेतु जिस पत्र का प्रयोग किया जाएगा उसे परिपत्र कहा जाएगा। परिपत्र के द्वारा किसी भी प्रकार का आदेश, अनुदेश, तथ्य या विषय वस्तु को सीधे भेजा जाता है। इसकी विशेषता ये होती है कि इसमें सेंडर ओनली वन होता है और रिसीवर बहुत प्रकार के व्यक्ति होते हैं, यानी कि प्रेषिती एक, अनेक और प्रेषक एक होता है। आवश्यकता के अनुसार इस परिपत्र का रूप जो है शासकीय पत्र के अनुसार भी हो सकता है, यानी कि जो शासकीय पत्र का जो ढांचा था उस ढांचे के अनुसार हो सकता है। सरकारी कार्यालय में जो ज्ञापन भेजे जाते हैं, ज्ञापन भेजे जाते हैं उन रूपों में भी परिपत्र को भेजा जा सकता है, ठीक है। और ध्यान रखिएगा कि ज्ञापन का प्रयोग किया जाएगा तो वहाँ ज्ञापन न लिखकर परिपत्र लिखा जाएगा। मैंने क्या बताया कि सरकारी पत्र के फॉर्मेट में या कार्यालय ज्ञापन के फॉर्मेट में या ज्ञापन के फॉर्मेट में परिपत्र को लिखा जा सकता है, लेकिन वहाँ पर सरकारी पत्र, कार्यालय ज्ञापन और ज्ञापन जैसे वर्ड का यूज़ नहीं करेंगे, बल्कि उनके बदले परिपत्र का इस्तेमाल जो है वो किया जाएगा, ठीक है। अगली बात, <clears throat> कंपोजिशन स्टाइल ऑफ सर्कुलर यदि हम कहें तो परिपत्र को तैयार करते समय चिंतन मनन के साथ साथ उचित सामग्री, वस्तु संयोजन और क्रमबद्ध तरीके का ज्ञान रखना अति आवश्यक है। परिपत्र की रचना सरकारी पत्र की भांति होनी चाहिए, अगर होती है तो अन्य पुरुष में लिखा जाना जरूरी है, जैसे सरकारी पत्र के नियम के अनुसार। परिपत्र में प्रयोग की जाने वाली भाषा सरल, स्पष्ट, वाक्यांशों के अनुसार, छोटे-छोटे पद विन्यास के अनुसार संक्षिप्त होने चाहिए।
किसी भी पत्र के तीव्र संप्रेषण के लिए परिपत्र का विषय संक्षिप्त और विषय के अनुसार होना चाहिए। प्रतिपत्र की जो प्रतिलिपियां हैं, परिपत्र की जो प्रतिलिपियां हैं, जिस जिस कार्यालय को भेजी जाएंगी उनका पृष्ठांकन के तौर पर नाम का उल्लेख अति आवश्यक होगा। पृष्ठांकन स्वरूप यहाँ पर हस्ताक्षर बाईं तरफ लिखा जाएगा और कहीं ना कहीं अनेक व्यक्ति को भेजा जा रहा है तो वहाँ पर समस्त जैसे शब्द का प्रयोग, समस्त राज्य सरकार, समस्त न्यायाधीश, समस्त मुख्य जिलाधीश, ऐसे शब्द का मेंशन वहाँ पर किया जाएगा। इसमें आवश्यकता सरकारी कार्य की आवश्यकता के अनुसार होती है। इसमें किसी प्रकार की अर्धशासकीय की तरह व्यक्तिगत अनौपचारिकता नहीं होती। राजभाषा वाले शब्दों का प्रयोग किया जाता है। सरकारी सूचना को भेजने का सबसे तीव्र माध्यम होता है। इसमें भी किसी भी प्रकार का संदर्भ और विषय का उल्लेख नहीं होता और यह पत्र विशिष्ट प्रकार के अधिकारियों के नाम से संबंधित होता है और संबोधन भी पूरी तरह से सामान्य होता है। अगली बात कि जो आत्मनिर्देश या स्वनिर्देश भेजा जाता है उसमें भवदीय या अर्ध सरकारी पत्र की तरह किसी भी प्रकार की आपका सद्भावी जैसे नाम का उल्लेख नहीं होता, बल्कि वहाँ पर केवल पत्र को भेजने वाले का हस्ताक्षर और पद का नाम लिखा होता है। जो प्रेषिती पत्र को प्राप्त करेगा उसमें सेवा में लिखने के बाद सामूहिक रूप की बातों का उल्लेख किया जाएगा, जैसे कि समस्त न्यायाधीश, समस्त मुख्य जिला मंत्री, ऐसे प्रयोग की जो है वो किए जाएंगे। किसी प्रकार के उत्तर की इस पत्र के द्वारा उपेक्षा अपेक्षा नहीं की जाती। मतलब कि शासकीय पत्र को भेजा तो उससे उत्तर प्राप्त होगा, अर्धशासकीय पत्र में भी उत्तर प्राप्त होंगे, प्रपत्र में भी उत्तर प्राप्त होगा, अनुस्मारक में भी उत्तर प्राप्त होगा, परंतु यदि परिपत्र भेजा जा रहा है तो किसी प्रकार के उत्तर की यहाँ पर कोई गुंजाइश नहीं होती। पृष्ठांकन का स्वरूप जो होगा वहीं प्रतिलिपियां लिखी जाती है। एक सूचना जो कोई विभाग अपने अधीनस्थ कर्मचारी को देता है, यदि किसी व्यक्ति विशेष को देना है, कोई सूचना प्राप्त करना है, तो वहाँ पर परिपत्र का प्रयोग नहीं करेंगे, बल्कि कार्यालय आदेश होगा। एक बार और मैं बता दूं, जब एक ही प्रकार की सूचना, आदेश, निर्देश एक के अलावा बहुत लोगों को देना हो तब वहाँ पर हम परिपत्र का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन यदि किसी कार्यालय में किसी विशेष आदेश को किसी व्यक्ति को आदेशित करना है या उसे जानकारी लेना है या जो भी प्राप्त करना है, तब परिपत्र का प्रयोग न करके कार्यालय आदेश का इस्तेमाल किया जाएगा, जब किसी एक ही व्यक्ति को भेजा जा रहा है तो। ठीक है, तो इस तरह परिपत्र का एक सांचा होता है। परिपत्र का प्रारूप, फॉर्मेट ऑफ सर्कुलर यदि हम कहें तो यहाँ पर परिपत्र को लिखते समय पत्र के मध्य में कार्यालय जो विभाग है और कहाँ पर वह स्थान है उसका मेंशन होगा। पत्र कितने दिनांक को लिखा जा रहा है उसकी जानकारी लेखक के दाहिने हाथ की ओर होगी, साथ ही पत्र का क्रमांक होगा।
जो प्रेषक है, जो पत्र को लिख रहा है, उस व्यक्ति का नाम और उसके पद का उल्लेख होगा। अगली बात कि जो प्रेषिती है, यह जो आपका ना शासकीय पत्र के फॉर्मेट में है, ठीक है, ये जो पत्र का, जो परिपत्र का रूपरेखा है शासकीय पत्र के फॉर्म, फॉर्म में है, ठीक है। अब यहाँ जो प्रति है, मतलब जिसको भेजा जा रहा है, या तो हम प्रति लिखेंगे या सेवा में लिखेंगे, तो वहाँ पर समस्त पद नाम जो भी होंगे, समस्त मुख्य न्यायाधीश, समस्त जिलाधीश, ठीक है, और समस्त अधिवक्तागण, ऐसा उनका नाम जो है लिखा जाएगा। यहाँ विषय का उल्लेख किया जाएगा और क्योंकि सरकारी पत्र के प्रारूप में लिखा जा रहा है तो संबोधन में महोदय कहने का प्रयोग होगा। इसके बाद मुझे यह सूचित करने का आदेश हुआ है कि इस तरह दूसरे रूप में वह क्या-क्या कह रहे हैं, उसके बाद हस्ताक्षर और अपने केवल पद के नाम का उल्लेख जो है करता है, ठीक है। तो अंत में प्रेषक कौन थे, प्रेषक जो थे इसका नाम जो है यहाँ पर होगा, ठीक है। प्रेषक, यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक है, टाइपिंग का ध्यान रखिएगा। ये जो प्रेषक है इसके नाम क्या है, उसका पद का नाम, हस्ताक्षर जो है यहाँ मेंशन होगा, और इसके बाद प्रतिलिपि निम्न को प्रेषित तो समस्त करके उनका मेंशन किया जाएगा। एक आवेदन के द्वारा इसे बड़ी आसानी से समझा जा सकता है, ठीक है। यहाँ पर स्वरूप जो है सरकारी पत्र, ज्ञापन, आदेश, परिपत्र तीनों में लिखा जा सकता है। ध्यान से रखिएगा कि यह सरकारी पत्र के रूप के फॉर्मेट में, ज्ञापन के फॉर्मेट में और कार्यालय आदेश के रूप में परिपत्र को लिखा जा सकता है। यहाँ जो परिपत्र का उदाहरण मैं बता रही हूँ वह सरकारी पत्र के प्रारूप में लिखा जा रहा है। सरकारी पत्र के प्रारूप में लिखा जा रहा है तो ध्यान रखने वाली बात है कि यहाँ शासकीय पत्र लिखा होता था, उसके बदले में हमें परिपत्र को लिखना आवश्यक है, ठीक है। साथ ही पत्र संख्या जो भी है आप मेंशन करेंगे, जैसे पचहत्तर ऑब्लिक बारह ऑब्लिक तिहत्तर, ठीक है। कितने तारीख को कौन से सरकार के द्वारा किस विभाग से लिखा जा रहा है, तो भारत सरकार के द्वारा खाद्यान्न विभाग से इसे लिखा जा रहा है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर क्योंकि सरकारी पत्र में प्रेषक और प्रेषिती का नाम लिखा जाता है, तो प्रेषक हैं रामकुमार, उप सचिव हैं भारत सरकार के अंतर्गत। अब यहाँ पर प्रेषिती में प्रेषिती में मेंशन होगा सेवा में सभी राज्य सरकार, मतलब कि यदि केंद्र सरकार के द्वारा सभी राज्य सरकार को कोई सूचना, आदेश, निर्देश भेजा जा रहा है तो वहाँ पर समस्त राज्य सरकार लिख सकते हैं या सभी राज्य सरकारें लिख सकते हैं, ठीक है। कहाँ से इसे मेंशन किया जा रहा है तो ध्यान रखेंगे कि इसका प्रयोग जो है वो केंद्र सरकार से हो रहा है, इसलिए नई दिल्ली दो दिनांक 18 जून 2000
21 को इसे भेजा जा, लिखा जा रहा है। इसके परिपत्र का, इसमें परिपत्र है, विषय क्या है, खाद्यान्नों की वसूली हेतु पत्र से जानकारी आदेश निर्देश के तौर पर भेजी जा रही, ठीक है। यहाँ संबोधन के तौर पर चूंकि यह शासकीय पत्र है, संबोधन में महोदय जैसे शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा। महोदय, मुझे यह सूचित करने का आदेश हुआ है कि देश में खाद्यान्न की वर्तमान स्थिति को देखते हुए भारत सरकार ने, ठीक है ना, सरकार या स्पेलिंग मिस्टेक है, सरकार है, ठीक है ना, भारत सरकार, ठीक है, भारत सरकार ने यह निश्चय किया है कि अन्न बहुल राज्यों में सरकारों द्वारा अन्न की वसूली की जाए। प्रत्येक राज्य के लिए निर्धारित खाद्यान्नों की मात्रा तथा वसूली के खाद्यान्नों की कीमत के संबंध में विस्तृत सूचना शीघ्र भेज दी जाएगी। इस तरह वक्तव्य को समाप्त कर लेने के पश्चात एक वाक्यांश लिखा जाता है कि इस संबंध में आप जो कार्यवाही करें उसका और खाद्यान्न वसूली की प्रगति का साप्ताहिक विवरण इस मंत्रालय को भेजते रहें। अंत में यहाँ पर संबोधन के तौर पर, संबोधन के तौर पर देखेंगे तो शासकीय पत्र है, इसलिए संबोधन के तौर पर भवदीय का और उस व्यक्ति के नाम राम कुमार और उप सचिव का भारत सरकार के द्वारा इस्तेमाल जो है वो किया जाएगा। और इस तरह परिपत्र शासकीय पत्र को लिखने का एक तरीका है। तो परिपत्र में और प्रपत्र में अंतर मैंने बताया, तो आखिर परिपत्र और अनुस्मारक में क्या अंतर होता है? जैसे कि मैंने पहले ही बताया था, किसी कार्यविधि की पूर्ण कर लेने के लिए जो दिया गया था पत्र उसकी जानकारी प्राप्त नहीं हुई तो उनको याद दिलाने के लिए जो पत्र लिखा जाता है उसमें स्मरण पत्र कहते हैं, इसे संस्मरण पत्र भी कहते हैं। तो फिर परिपत्र में और संस्मरण पत्र में यानी कि अनुस्मारक में क्या अंतर होता है? तो मैंने परिपत्र और प्रपत्र में अंतर बताया था कि परिपत्र के माध्यम से सूचना दी जाती है और प्रपत्र के माध्यम से सूचना मांगी जाती है। वैसे ही परिपत्र पत्राचार का किसी भी प्रकार का स्वतंत्र रूप न होते हुए भी शासकीय पत्रों के लिए महत्वपूर्ण अंग होता है, जबकि अनुस्मारक पत्राचार का एक रूप होता है। दूसरी बात कि अधोलेख में भवदीय शब्द का प्रयोग नहीं होता। यदि हम कहते हैं तो परिपत्र में भवदीय का प्रयोग नहीं होता और अनुस्मारक में भवदीय शब्द का प्रयोग होता है। और अभी आप कहेंगे कि आपने तो भवदीय लिखा है, चूंकि यहाँ ध्यान रखेंगे कि जो परिपत्र है उसके तीन रूप होते हैं, या तो शासकीय पत्र के फॉर्मेट में,
या कार्यालय आदेश के फॉर्मेट में या कार्यालय ज्ञापन के फॉर्मेट में लिखा जाता है। और अगर इस रूप में लिखा जा रहा है तो उनसे जो उत्तर प्राप्त करने जो दिए जाएंगे वह भी उसी फॉर्मेट में होंगे। और शासकीय पत्र में चूंकि भवदीय का प्रयोग है तो यहाँ भी मेंशन किया जाएगा। ठीक है, दूसरी बात, परिपत्र का प्रयोग एक ही मंत्रालय और कार्यालय में होता है, जबकि अनुस्मारक का प्रयोग विभिन्न प्रकार के कार्यालय और मंत्रालयों में होता है। परिपत्र मुख्यतः सूचना देने वाला पत्र है और अनुस्मारक ध्यान आकर्षित करने वाला पत्र है। ठीक है, परिपत्र में किसी भी प्रकार के उत्तर की आवश्यकता नहीं होती, अपेक्षा नहीं होती, जबकि अनुस्मारक में किसी भी प्रकार के उत्तर को प्राप्त करने की इच्छा होती है। और इस तरह देखा जाए तो परिपत्र और अनुस्मारक में अंतर होते हैं, जिस तरह परिपत्र और प्रपत्र में अंतर होते हैं। ठीक है, अब हम आ जाते हैं अगले पत्र को जानने के लिए, जो है हमारे लिए पृष्ठांकन। पृष्ठांकन को इंडोर्समेंट कहा जाता है। आखिर ये पृष्ठांकन क्या होता है? पृष्ठांकन, जब किसी भी प्रकार का आप आवेदन प्रस्तुत करते हैं तो आवेदन प्रस्तुत करने के बाद किसी प्रकार की जो आपके द्वारा एक अलग प्रयोग किया जाता है, जहां आप कौन-कौन सी चीज़ें जो प्रतिलिपि के माध्यम से भेज रहे हैं या उनको दे रहे हैं या कौन-कौन सी चीज़ें संलग्न कर रहे हैं, वही हिस्सा पृष्ठांकन या इंडोर्समेंट कहलाता है। तो क्या है कि यह किसी भी पत्र की नकल, प्रतिलिपि, सूचना, आवश्यक कार्यवाही हेतु अनुरोध, टिप्पणी, राय अथवा संक्षिप्त निर्देश के लिए किसी दूसरे संबंधित अधिकारी, अधीनस्थ कार्यालय के विभाग या दूसरे मंत्रालय, कार्यालय या विभाग को भेजे जाने वाले परवाने के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि मुख्य पत्र या किसी पत्र का प्रतिलिपि वाला हिस्सा पृष्ठांकन होता है। किसी भी पत्र का, किसी भी पत्र का मुख्य पत्र के प्रतिलिपि वाला हिस्सा होता है, उसे ही पृष्ठांकन कहा जाता है। जब किसी पत्र या उसकी प्रतिलिपि को किसी अन्य अधिकारी अथवा अधिकारियों के पास सूचना अथवा आवश्यक कार्यवाही भेजना हो, तब इस परिपत्र आपका पृष्ठांकन का इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। ठीक है, मुख्य तौर पर परिविवरण पत्र कवरिंग लेटर होता है। यह मुख्य तौर पर कवरिंग लेटर होता है। पृष्ठांकन सरकारी पत्राचार का अति संक्षिप्त रूप है जो अन्य पुरुष में लिखा जाता है। इसमें किसी भी प्रकार का प्रेषक, किसी भी प्रकार की प्रेषिती यानी कि सेंडर और रिसीवर यानी कि भेजने वाला, प्राप्त करने वाला, किसी प्रकार का संबोधन तथा विषय का उल्लेख नहीं किया जाता।
अंत में पत्र लिखने वाले का हस्ताक्षर और उसके पद का नाम ही उल्लेखित होता है। ठीक है, तो हम इसको और अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है, इसके बाद हम जाएंगे पृष्ठांकन को समझने के लिए। ठीक है, तो पृष्ठांकन क्या है, मैंने क्या बताया कि पृष्ठांकन जो होता है वो क्या होता है कि मुख्य पत्र या किसी पत्र का प्रतिलिपि वाला हिस्सा पृष्ठांकन होता है। जब किसी पत्र या उसकी प्रतिलिपि को किसी अन्य अधिकारी और अधिकारियों के पास सूचना या आवश्यक कार्यवाही भेजा जा हेतु भेजा जाता है, तब इस पृष्ठांकन का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, दूसरी बात कि हस्ताक्षर में बतौर अनुभाग अधिकारी के ही हस्ताक्षर होता है। इसमें कृत्य शब्द को लिख दिया जाता है। दो स्वतंत्र रूप में भी पृष्ठांकन लिखे जाते हैं। राज्य सरकारों की जो पत्र की प्रतिलिपि होती है, पृष्ठांकन के रूप में न भेजकर प्रायः पत्र के रूप में ही भेजा जाएगा। प्रशासनिक मंत्रालय द्वारा दी गई जानकारी, दिए गए वित्तीय स्वीकृति पत्रों की प्रतिलिपियां पृष्ठांकन स्वरूप ही भेजी जाती हैं। ठीक है, तो इसका उद्देश्य क्या है, पृष्ठांकन का उद्देश्य क्या है? सरकारी पत्राचार में पृष्ठांकन का प्रयोग जब किया जाता है तो जब मूल पत्र प्रेषक को वापस करना हो, तब किसी पत्र को मूल या प्रतिरूपी के रूप में विषयों की सूचना, टिप्पणी, कार्यवाही, आदेश पालन दूसरे मंत्रालय से संलग्न अधीनस्थ विभाग अनुभाग को भेजा जाना हो, तब इसका प्रयोग होता है। जब किसी पत्र की प्रतिलिपि मूल पत्र के पाने वाले के अतिरिक्त अन्य लोगों को भेजी जा रही हो, जब प्रशासनात्मक मंत्रालय द्वारा जारी किए गए वित्तीय सम्मोदन की प्रतिलिपियों को वित्त मंत्रालय द्वारा लेखा अधिकारी पास भेजा जाना हो, सूचना के लिए जो संक्षिप्त निर्देश आरोप लेखन की प्रतियां भेजने के लिए भी हम पृष्ठांकन का इस्तेमाल जो है करते हैं। कहने का मतलब ये है कि राज्य सरकार की तरह जनसाधारण संस्थाओं के व्यक्तियों को भी मूल पत्र की प्रतिलिपि पृष्ठांकन के रूप में न भेजकर प्रायः सामान्य पत्र के रूप में भेजी जाती है। अधिकांशतः पृष्ठांकन का प्रयोग किसी महत्वपूर्ण कार्य के लिए ही किया जाता है, हर जगह पृष्ठांकन का इस्तेमाल नहीं होता। इसकी रचना शैली कैसी होती है? यह सरकारी पत्र का एक रूप होता है। सरकारी पत्र के किसी भी रूप में इस पृष्ठांकन का इस्तेमाल अनिवार्य तौर पर किया जाता है। मूल पत्र की समाप्ति के बाद ही पृष्ठांकन की शुरुआत होती है। ठीक है, कार्यालय पत्र निर्देश का संक्षिप्त रूप होता है। जैसे कि मैंने पहले बताया है कि यहाँ पर प्रेषक अधिकारी जो होता है, उस पत्र को भेजने वाला अधिकारी है, मूल पत्र पर हस्ताक्षर नहीं करता है, बल्कि उसके हस्ताक्षर पृष्ठांकन पर होते हैं। मूल पत्र में केवल वह हस्ताक्षर कृत्य लिख देता है और अपने पद का नाम और कार्यालय का पता लिख देता है। वो आपको मैं अभी फॉर्मेट में बतलाऊंगी। ठीक है, दूसरी बात कि मूल प्रति की समाप्ति के बाद पन्ने के मध्य में पृष्ठांकन लिख दिया जाता है और उसके बाद जो प्रतिलिपि वाला हिस्सा है उसे हम लिखना शुरू करते हैं। प्रतिलिपि शब्द को बाईं तरफ उसके ठीक नीचे दिनांक को लिखा जाना आवश्यक होता है। दूसरी बात कि पृष्ठांकन जो होता है वह बढ़ते क्रम में होता है। यदि आपके द्वारा जो मूल पत्र की संख्या 210 है तो आपके द्वारा पृष्ठांकन की संख्या जो है वो 211 हो जाएगी। इसी तरह क्रमांक के नीचे अधिकारियों के नाम लिखे जाएंगे जिन्हें प्रतिलिपि भेजनी है, और प्रतिलिपि समाप्त हो जाने के बाद प्रेषक अपना हस्ताक्षर करता है और सरकारी पत्र प्रारूप सरकारी पत्रों से मिलते होते हैं। ठीक है, तो देखा जाए तो हम कह सकते हैं कि जो ये पत्र के अधोपृष्ठ मतलब किसी भी मूल पत्र के नीचे वाला हिस्सा में पृष्ठांकन के अवसर और आवश्यकता के अनुसार वाक्यांशों या उपवाक्यों को लिखा जाता है। ध्यान से समझिएगा मैंने क्या बताया कि किसी भी जो मूल पत्र है, यदि भी किसी भी मूल पत्र का कलेवर जहां समाप्त हुआ, ठीक है, यदि मूल पत्र का कलेवर यहाँ समाप्त हो गया तो मध्य में पृष्ठांकन लिखा जाएगा और इस पृष्ठांकन को लिखने के लिए आवश्यकता के अनुसार, कार्य की आवश्यकता के अनुसार कुछ उपवाक्यों या वाक्यांशों से इसकी शुरुआत होगी। जैसे खाली स्थान को मूल रूप से प्रेषित, आवश्यक जांच के लिए मूल रूप में खाली स्थान को प्रेषित, सूचना और आवश्यक कार्यवाही के लिए पत्र की प्रतिलिपि के उत्तर में निम्नलिखित को प्रेषित, खाली स्थान को मूल स्वरूप आवश्यक विचारार्थ प्रेषित, ऐसे उपवाक्यों से इसकी प्रतिलिपि आपके पृष्ठांकन की शुरुआत जो है वो होती है। ठीक है, तो यहाँ हम जानेंगे कि प्रतिलिपि आखिर लिखी आपकी जो पृष्ठांकन है वो कैसे लिखा जाएगा। तो मैंने पहले ही बताया कि किसी भी पत्र का जो आप लिख रहे हैं उस पत्र के मूल पत्र को समाप्त होने के बाद जो नीचे वाला हिस्सा होता है, जो अधोपृष्ठ यानी कि मूल पत्र की समाप्ति के पहले वाला जो हिस्सा होता है, यहीं पृष्ठांकन लिखा जाता है। समझ में आ गई बात कि मूल प्रति के नीचे प्रतिलिपि वाला हिस्सा, मूल पत्र के नीचे प्रतिलिपि वाला हिस्सा होता है, इसे ही पृष्ठांकन कहा जाता है। तो इसे कैसे लिखा जाएगा? पृष्ठांकन जो है वो बिल्कुल मध्य में लिखा जाएगा। ठीक है, कार्यालय का नाम, उसका स्थान और कितने तारीख को वह पृष्ठांकन लिखा जा रहा है, पत्र का क्रमांक, मूल पत्र जो भी था उस मूल पत्र से पृष्ठांकन जो है वो एक अंक बढ़ाकर लिखा जाएगा। किस व्यक्ति को भेजा जा रहा है उसके पद का नाम होगा और उसके कार्यालय का नाम जो है वो मेंशन होगा। ठीक है, साथ में इसमें विषय होंगे और महोदय का प्रयोग करेंगे और मूल पत्र का कलेवर लिखा जाएगा और स्वनिर्देश में।
स्वनिर्देश में व्यक्ति अपना जो है वो नाम नहीं लिखता है, बल्कि जो पत्र को लिखने वाला है हस्ताक्षर कृत्य लिख देता है, पद के नाम और कार्यालय का पता भर वहाँ उसके द्वारा लिखा जाता है, ठीक है। मूल पत्र जो समाप्त हुआ उस मूल पत्र के समाप्त होने के बाद पृष्ठांकन लिखा जाएगा, ठीक है। तो एक बार और चीज क्लियर करूं, ये जो मैंने आपको बताया ये पहला आपका पत्र है, ठीक है ना। ये आपका पत्र है जहां कार्यालय का नाम, स्थान और दिनांक लिखा है। पत्र का क्रमांक 201 है। प्रति यानी कि जिनको भेजा जा रहा है उनके पद का नाम केवल लिखा जाएगा और किस कार्यालय को भेजा जा रहा है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर विषय और स्तर के अनुसार संबोधन के बाद मूल पत्र जो है वो कलेवर के तौर पर समाप्त होता है, ठीक है। मूल पत्र कलेवर के तौर पर समाप्त होता है। और यहाँ पर ये पाते हैं कि इस पत्र के समाप्त होने के बाद उस पत्र को लिखने वाला व्यक्ति स्वनिर्देश होता है, मतलब जो प्रेषक होता है अपना हस्ताक्षर कृत्य लिखता है, भवदीय लिखकर हस्ताक्षर कृत्य और पद के नाम का उल्लेख करता है और कार्यालय का बस प्रयोग करता है। अब यहाँ पर पत्र पूरा मूल पत्र समाप्त हुआ। अब जो मूल पत्र के समाप्ति के बाद का जो हिस्सा है उसे ही पृष्ठांकन कहा जाएगा और यह पृष्ठांकन मूल पत्र के समाप्त होने के बाद बिल्कुल मध्य में लिखना शुरू करता है। और यहाँ पर मुख्य पत्र का पृष्ठांकन का लिखने के बाद देखिए यहाँ पर पृष्ठांकन लिखा, कितने दिनांक को लिखा जा रहा है और पत्र का क्रमांक क्या है। मूल पत्र का क्रमांक 201 था, इसलिए इसकी संख्या बढ़ाकर 201 से 202 कर दी। मतलब कहने का मतलब क्या है कि पत्र क्रमांक जो है मूल पत्र से एक नंबर बढ़ाकर पृष्ठांकन में लिखा जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर जिनको प्रतिलिपि भेजनी है उनको सूचनार्थ मूल प्रतिलिपि भेजनी है, उनका नाम यहाँ पर मेंशन किया जाता है, ठीक है। और अंत में क्या होता है, अंत में जो व्यक्ति प्रेषक है अब यहाँ पर अपना हस्ताक्षर करता है और अपना नाम जो है वो वहाँ पर लिखता है, ठीक है। तो इसकी एक उदाहरण देख लेते हैं, ठीक है, उदाहरण देख लेते हैं। तो पृष्ठांकन में मैंने आपको पहले ही बताया किसी भी मूल पत्र के नीचे वाला हिस्सा जो होता है वो पृष्ठांकन कहलाता है। किसी भी पत्र का नीचे वाला हिस्सा होता है उसे पृष्ठांकन कहा जाता है। इसलिए मूल पत्र की समाप्ति के बाद वहाँ मध्य में उसको मेंशन कर देंगे। और जैसे यहाँ पर पत्र संख्या एक सौ एक ऑब्लिक सात ऑब्लिक अट्ठारह, भारत सरकार गृह मंत्रालय नई दिल्ली दिनांक 25 जुलाई 2021 को लिखा। और प्रतिलिपि यहाँ पर किसको किसको भेजा जा रहा है, तो अधोलिखित पत्रों की एक एक प्रति सभी संलग्न एवं अधीनस्थ कार्यालय को, लोक सेवा आयोग को, वित्त मंत्रालय को सूचनार्थ प्रेषित किया जा रहा है, इसका प्रयोग करेंगे, ठीक है। इसके बाद इसके बाद हम यहाँ पर पत्रों की जो सूची है, है ना, पत्रों की जो सूची है उसे संलग्न करते हैं कि विधि मंत्रालय की पत्र संख्या जो भी हो, जितने दिनांक की प्रतिलिपि है, उसके अलावा वेतन आयोग की रिपोर्ट के अनुच्छेद जो भी रहा उसके पत्र गृह निर्माण मंत्रालय के निर्णय के संबंध में भेजे गए और गृह मंत्रालय के पत्र संख्या जो भी थी, कितने दिनांक को थी, उनकी प्रतिलिपि यहाँ पर आप संलग्न करते हैं। और अंत में वह व्यक्ति अपना हस्ताक्षर कर देता है और आपको हस्ताक्षर के बाद में क्या लिखता है, अपना हस्ताक्षर, नाम, अपना पद का उल्लेख जो है वो करता है। और इस तरह किसी भी मूल पत्र के प्रतिलिपि वाले हिस्से को हम क्या कहते हैं, मूल पत्र के प्रतिलिपि वाले हिस्से को पृष्ठांकन कहा जाता है। आ गई बात समझ में? तो आज के वीडियो में मैंने आपको कौन-कौन सी चीज़ें बताई। मैंने आपको अर्ध सरकारी या अर्ध शासकीय पत्र बताया, दूसरा मैंने प्रपत्र बताया, तीसरा परिपत्र बताया और अभी मैंने आपको पृष्ठांकन बताया। ठीक है, आने वाले वीडियो में हम पढ़ेंगे अधिसूचना क्या होती है, टिप्पणी क्या होता है और विज्ञापन के साथ प्रतिवेदन क्या होते हैं। ठीक है, तो इसी तरह मेरे साथ बने रहिए और इसको पूरी तरह से आप समझने की कोशिश कीजिएगा कि किस तरह से आपको पत्र से प्रश्न पूछे जाएंगे और किस तरह से लिखा जाएगा। आजकल प्रश्नों का दायरा थोड़ा सा बढ़ बढ़ाया गया है, इसलिए कभी-कभी आवश्यकता के अनुसार परिभाषाएं पूछी जाती हैं। जैसे शासकीय और अर्धशासकीय पत्र से आप क्या समझते हैं, अर्धशासकीय पत्र से आप क्या समझते हैं, उसका एक प्रारूप तैयार कीजिए। या तो कभी-कभी एक विषय दे दिया जाता है, जैसे आपकी दसवीं बारहवीं की परीक्षा में होती है ना, आप राम कुमार हैं और आपके द्वारा परीक्षा देने के लिए जाना है और आपकी अंक सूची जो है वो गुम हो गई है, तो आप एक शिक्षा मंत्रालय को या कार्यालय को आप पत्र लिखिए जिससे आपको गुम हो गई अंक सूची जो है फिर ना प्राप्त की जा सके। जो भी आपको विषय दिया जाए, सपोज you are that, इस तरह जो चीज़ें यहाँ पर भी आपको दे दी जाती हैं विषय के तौर पर कि शिक्षा मंत्रालय को एक पत्र लिखिए जिसके माध्यम से परीक्षा में होने वाली जो भी विलंब है उनसे संबंधित बातों का उल्लेख हो। इस तरह कहीं भी वो विषय दे सकता है। लेकिन अब वो विषय देता है, लेकिन वो शासकीय पत्र लिखिए, अर्धशासकीय पत्र, किसी भी रूप में उसको आपको वहाँ पर मेंशन कर सकता है। तो मैंने अब तक आपको चार पांच जो हैं आपको पत्राचार से संबंधित पत्र बता दिए हैं। आने वाले वीडियो में हम इससे संबंधित बातों को और समझेंगे। तब तक मेरे साथ बने रहने के लिए मेरे सभी बच्चों को ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद।